चलिए तो हम बात करेंगे कंडीशनल सेंटेंसेस के बारे में। ये कंप्लीट करके will move on to question tags. फटाफट देखते हैं इनको हम लोग। कंडीशनल वर्ड्स आपके सामने दिख रहे हैं बेटे। सबसे पहले तो आप इसको देखो, कंडीशनल वर्ड्स क्या होते हैं जिनका मतलब यदि के रूप में आता है। पिछली क्लास में हमने आपको मॉडल्स करा दिया था, टेस्ट भी आपका ले लिया, और आपको याद होगा मैंने पांचों test, I gave you all the five tests. आज बड़े कम लोग हैं क्लास में, वैसे दस के दस लोग गायब है, धनतेरस मना रहे हैं लग रहा। सिमरन कहनी फ्री ट्रायल पर क्लिक करेंगे, चैंपियन बैच में जाकर वहां से भी हो जाएगा। ठीक है, सिमरन का ये मानना है, तो चलो बढ़िया है। तो अभी हम चल रहे हैं कंडीशनल सेंटेंसेस को पढ़ने के लिए। इनके ऊपर अक्सर एक आध क्वेश्चन, दो क्वेश्चन तो आ ही जाता है। आप ध्यान से देखो, हमारे पास ये वर्ड्स आ गए बेटे। इफ है, इन केस है, प्रोवाइडेड है, प्रोवाइडेड that है, एज लॉन्ग एज है, सपोज है, अनटिल है और अनलेस है। तो जब मैं इफ की बात करूंगा, सबका मतलब यदि, इन केस यदि है ना, प्रोवाइडेड या प्रोवाइडेड that का मतलब हो गया बशर्ते या यदि, एज लॉन्ग एज का मतलब हो गया जब तक, सपोज का मतलब हो गया मानो यदि, अनटिल और अनलेस का मतलब हो गया जब तक नहीं या यदि नहीं। दो कंडीशनल वर्ड्स एक साथ नहीं आते, इनके साथ विल नहीं आता या देन नहीं आता, और अनलेस और अनटिल के साथ नॉट नहीं आता। ये खास बात किसके लिए कि ये बात दोनों केवल अनलेस अनटिल के लिए है। अनलेस और अनटिल के साथ नॉट नहीं आता, दो कंडीशनल वर्ड्स एक साथ नहीं आते। अब इसमें जो गड़बड़ी अक्सर देखी जाती है वो होती है इन केस इफ की। कई बार इन केस और इफ एक साथ दिखता है, गलत होगा। इसी तरीके से कई बार सपोज इफ भी एक साथ दिखता है, तो ये भी गलत होगा। इनके साथ विल नहीं आता और देन नहीं आता, मतलब क्या हो गया, यदि मैं कहीं बोलता हूं if you will come then I will, है ना, कभी-कभी ऐसा हम लोग लेके चलते हैं, if you will come then I will, ऐसा कुछ करके होता है। तो ये चीज क्या है, ये चीज गलत है, ऐसा कुछ नहीं होगा। टेस्ट कहाँ लिए हैं आनंद पाल जी, जो वो बेसिक वोकैब के टेस्ट हो गए, पांच के पांचों टेस्ट हो गए ना, उसी टेस्ट के बारे में बातचीत हो रही।
तो इन केस इफ और सपोज इफ आपको ध्यान रखना है, ये दो वर्ड अक्सर हम लोग एक साथ यूज करते हैं, तो पहली बात ये ध्यान रखना नहीं होता। दूसरी बात है if you will come then I will, इस तरह का कुछ भी इफ के साथ विल है ना और देन कभी भी नहीं आता। दूसरी बात हो गई। और तीसरी बात आपके पास क्या आ गई यहाँ पे कि अनलेस और अनटिल के साथ नॉट नहीं आता। जैसे अगर मैं बोलता हूँ अनलेस ही डजंट, कुछ भी ऐसा अगर मैं करता हूँ अनलेस ही डजंट, ऐसा कुछ भी हमने किया तो गलत हो जाएगा। आई होप यहाँ तक सारी बातें डन। ये तीन बातें क्लियर हुई कंडीशनल वर्ड्स के बारे में, ध्यान से समझ लो बच्चों। दो कंडीशनल वर्ड्स एक साथ नहीं आते, तो इन केस इफ और सपोज इफ की गलतियां अक्सर हम करते हैं। किसी भी कंडीशनल वर्ड के साथ विल नहीं आता और देन नहीं आता, तो प्रोवाइडेड दैट के साथ भी विल या देन गलत, इफ के साथ विल या देन गलत। तीसरी बात केवल अनलेस और अनटिल के लिए है कि अनलेस और अनटिल के साथ नॉट नहीं आता उस पार्ट में, बाकी नॉट आए कोई बात नहीं। एग्जाम्पल देखेंगे तो और अच्छे से क्लियर होगा। ज्योति कश्यप गुड मॉर्निंग, आ जाओ। कुछ बच्चे चैट कर रहे हैं कहीं और, एक बार देखूं कहाँ पे ये भेज रहे हैं भाई, कौन कौन है। विवेक गुप्ता, हाँ जी विवेक, आप चैट फैकल्टी पे मैसेज करिए। हाँ न्यू लोकेशन पे आप कह सकते हैं कि कुछ मामला ऐसा ही है। एक मिनट बैक कर लिया भाई, देख लो एक मिनट बैक हो गया। आशु सिंह किसी भी वर्ड के साथ, ये, ये जो दोनों बातें हैं ये सबके लिए हैं, ये सब के लिए हैं, दोनों बातें सबके लिए हैं। और अनलेस और अनटिल वाली बात जो तीसरी बात है ये केवल इसके लिए। तो मैं कह लूं भाई चलो पहला दूसरा सबके लिए, ठीक है, पहला दूसरा सभी के लिए।
बेटे आनंद पाल, आप एक तो मॉक देते रहिए, ऐप पर अवेलेबल होगा, ठीक है, तो मॉक आप देते रहिए, मॉक में बहुत सारे पेपर आपको मिल जाएंगे, है ना। और दूसरा प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्व करिए, ठीक, टाइमिंग लगा करके कोई भी पेपर आपने उठाया और आपको देखना है भाई मेरे को ये 20-25 मिनट में सॉल्व कर लेना है, ठीक है। चलिए बात आगे बढ़ाते हैं, बाकी और in case if you don't come I will go alone. बताओ बेटे इसमें क्या गड़बड़ी दिख रही है? In case if you don't come I will go alone. In case if आपके पास दिखा, गलती आई यहाँ पे, इन केस इफ गलत है, इनमें से कोई आप ठीक एक लेंगे, या तो आप क्या करिए, या तो आप इन केस कहिए या फिर आप इफ कहिए, दोनों में से कोई एक। अगला है suppose if the train is late, suppose if में से कोई एक आपको लेना पड़ेगा, या तो सपोज या तो इफ। एक बात और आप ध्यान रखना, ये दो पार्ट होते हैं इसके, यहां से यहां से यहां तक का पार्ट, यहां से यहां तक का पार्ट, ये जो पार्ट हुआ इसको बोला जाएगा कंडीशनल पार्ट। जहां भी कंडीशनल वर्ड लगा रहेगा उसको बोलेंगे कंडीशनल पार्ट, ठीक है भाई, ये ध्यान रखना आप। दूसरा जो पार्ट आपको यहां से यहां दिख रहा है, ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट, भाई ये पार्ट बोला जाएगा रिजल्ट पार्ट। तो मैंने जो भी बातें की यहाँ पे किसके बारे में की, मैंने बातें की कंडीशनल पार्ट के बारे में, मैंने रिजल्ट पार्ट के बारे में अभी कोई बातचीत नहीं करा, ठीक है। तो विल का क्या चक्कर है सुमित जी, अभी उस पर हम आ रहे हैं थोड़ी देर में विल के चक्कर पे। कंडीशनल वर्ड के साथ वाले पार्ट में विल नहीं आएगा। अभी यहाँ पे जो दो बातें बताई गई, पहली बात कि ये कोई भी दो कंडीशनल वर्ड एक साथ नहीं आएंगे। दूसरी बात, if you will give me a pen then I will write a letter. तो इफ के साथ विल गिव और यहाँ पे आपके पास क्या आ गया, देन आ गया।
इफ के साथ विल गिव और वहाँ पे आ गया आपके पास देन. तो आपको मैंने बताया कि इफ के साथ कभी भी विल नहीं आएगा और देन नहीं आएगा। अब ये करेक्शन क्या बनेगा? If you give, if you give me a pen, ठीक है, देन को आप यहाँ से हटा दो, कॉमा लगाओ, comma I will write a letter. बाकी चीजें सिंपल है बिल्कुल। If you give me a pen I will write a letter. ठीक, अगली बात पे हम चलते हैं। Unless you don't come I will go alone. Unless का पार्ट केवल यहाँ से यहाँ तक हुआ ना, बाकी पार्ट के लिए कोई दिक्कत नहीं है। अनलेस के साथ डोंट नहीं आएगा, हटा दो। Unless you come I will go alone. Present indefinite tense आपका बन गया, कोई दिक्कत आपको नहीं है। तो कंडीशन वर्ड के लिए जो तीन बातें मैंने आपको बताई कि दो कंडीशन वर्ड एक साथ नहीं आएँगे, दूसरी बात किसी भी कंडीशनल वर्ड के साथ विल नहीं आएगा और देन नहीं आएगा, तीसरी बात ये केवल अनलेस और अंटिल के लिए है कि अनलेस और अंटिल के साथ नॉट नहीं आता, क्योंकि अनलेस और अंटिल के साथ खुद ही नॉट का चक्कर छिपा रहता है। ठीक है, उम्मीद है आपको ये बात समझ में यहाँ तक आ गई होगी। बात आगे बढ़ाऊं मैं फिर? ये बात आपको यहाँ तक समझ में आ गई होगी तो हम बात आगे बढ़ाते हैं। आइए देखिए ध्यान से, इस बात पे हम लोग चलते हैं। यह है हमारा first type, this is our first type. क्या है फर्स्ट टाइप? इफ के साथ सब्जेक्ट फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, मतलब प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस, ये कंडीशन है। और सब्जेक्ट के बाद विल हो गया, कैन हो गया या मे हो गया, फिर हमारे पास आ गई वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, ये हमारा रिजल्ट का पार्ट हो गया। इफ के साथ कंडीशन है और बाकी के साथ क्या है, रिजल्ट। इफ के साथ कंडीशन, बाकी के साथ बाकी का पार्ट क्या हो गया, रिजल्ट का पार्ट हो गया। ठीक, तो अभी जो कंडीशनल पार्ट है ये v1 और बाकी will plus v1, अगर मैं इसको शॉर्टकट में लिखूं तो मेरे पास बच्चों क्या आ सकता है, v1 और इधर हमारे पास क्या हो गया, will plus v1। यही है इसका शॉर्टकट, याद रखना। तो सिमरन याद रहेगा या भूल जाओगी, क्योंकि हमें इसी तरह से जोड़ी बना के चलनी है। तो इफ के साथ v1 अगर रहा तो बाकी पार्ट will plus v1 में होगा। This is the point.
अगर रिजल्ट वाला पार्ट will plus we one रहा तो बाकी इफ के साथ we one रहेगा, ये पॉइंट है। तो चाहे वो कंडीशन हो चाहे वो रिजल्ट हो, आपके दिमाग में ये बातें होनी चाहिए। You must keep this in your mind, याद रहेगा। चलो बढ़िया है। सुमित, कोई डाउट तो नहीं? इनके ऊपर दो तीन सेंटेंसेस देखते हैं, देखो सही है गलत है क्या है क्या नहीं, आपको समझ में आ जाएगा। If you work hard you will succeed, if you work hard you will succeed, यदि आप मेहनत करोगे आप सफल होगे। तो मुझे तो लग रहा है इफ के साथ we one आ गया, बाकी मुझे यहाँ पे क्या दिखा, will plus we one दिखा, मुझे कोई दिक्कत नहीं दिखी, सही लग रहा है। दूसरा देखो, बताओ दूसरा सही या गलत? इसका मतलब हो गया पहले का यदि तुम मेहनत करोगे तो सफल होगे। दूसरे में इफ वाले पार्ट का मतलब सब्जेक्ट और वर्ब यहाँ तक रहा इफ का पार्ट, तो ये रहा कंडीशन और ये वाला पार्ट रहा रिजल्ट का। कंडीशन वाले पार्ट में कभी भी विल नहीं आता, तो इफ ही will come जो है वो गलत है। यहाँ पे करेक्शन क्या हो जाना चाहिए, if he comes, ठीक है ना, if he comes. और I will give him a job, बिल्कुल कोई दिक्कत इसमें नहीं है। सिमरन विल नहीं आएगा is the half answer, I want full answer, that is will को हटाएंगे तो कम तो नहीं लिखेंगे ना, क्योंकि ही के साथ तो सिंगुलर आना चाहिए, एस और ई एस लगेगा वर्ब में, तो if he comes, if he comes here in time I will give him a job. Third की बात करते हैं, I can offer you this job, ये वाला पार्ट पता नहीं क्या दिया है, प्रोवाइडेड that के बाद का पार्ट जो है, यहां से यहां तक का पार्ट, ये वाला पार्ट आपका क्या है, condition. It is not important कि कंडीशन हमेशा पहले आएगी, ये एक जोड़ी है, अगर सीता पहले तो राम बाद में, राम पहले तो सीता बाद में। तो provided that you will finish it in time, ये आपके पास कंडीशन है, और इधर आपके पास रिजल्ट का पार्ट हो गया। तो प्रोवाइडेड that के बाद विल नहीं आएगा, so provided that you will finish, future indefinite को हटाना है, इसके बदले केवल फिनिश कर देना है, विच इज प्रेजेंट इंडेफिनिट, ये चलेगा। Provided that you finish it in time, I can offer you this job provided that you finish it in time. तो ये रहा पहला टाइप आपका, और मुझे लगता है पहला टाइप अब आपका कंप्लीट हुआ, कोई डाउट आपको होना नहीं चाहिए। Let's move on to second type. <clears throat> अच्छा, ये टाइप का चक्कर क्या है?
ये टाइप का चक्कर क्या है कि मान लो मेरे पास आज एक लड़का आया, बोला सर मुझे तैयारी करनी है। मैंने कहा ठीक है, यदि तुम मेहनत करोगे तो सफल हो जाओगे। ये पहला टाइप। अब कंडीशन क्या रही, दस बारह पंद्रह दिन बीस दिन तक जम के पढ़ाई किया, उसके बाद थोड़ी दोस्ती यारी बढ़ा लिया और लापरवाही शुरू कर दिया। एक महीने के बाद मैंने टेस्ट लिया और मैंने देखा नंबर कम आए। मैंने कहा यदि तुम मेहनत करते तो तुम्हारे मार्क्स और अच्छे आते, मतलब इन दिनों तुम मेहनत नहीं कर रहे हो। तो ये वाली बात जो रही ये माना जाएगा प्रेजेंट टाइम का, ठीक है। तब भी नहीं सुधरा वो, समय और बीता और छः सात महीने बीत गए, कोर्स भी उसका पूरा हो गया, कोर्स कंप्लीट करके चला गया। दो चार महीने के बाद लगभग फिर मुलाकात हुई ऐसे ही रास्ते में, तो छः सात महीने का कोर्स और फिर बाकी चार महीने रास्ते में और बीत गए। लगभग आठ नौ दस, दस महीने के बाद मुलाकात हुई। मैंने बोला और भाई क्या हालचाल, हाय हेलो हुआ। बोला सर बस फिर से तैयारी में लग गए, पिछली बार तो थोड़ा सा दस नंबर बीस नंबर से रह गया। मैंने कहा यदि तुम मेहनत किए होते, मतलब कब, उस वक्त पास टाइम की बात हुई, तो तुम सफल हो गए होते। यदि उस वक्त मेहनत किए होते तो सफल हो गए होते। अब ये बात कहाँ जा रही, पास्ट की जा रही, वही बात यहाँ पे आई। तो अब आपको ध्यान क्या रखना है, इफ के बाद सब्जेक्ट फिर वर्ब की सेकेंड फॉर्म या वर हमारे पास आ गया, और सब्जेक्ट के बाद would could plus V one, ये आपका दूसरा टाइप। दूसरे टाइप में ये जो वर वाला चक्कर है ये ध्यान रखना भाई, ये इमेजिनरी होता है, पहली बात। और दूसरा ये प्रेजेंट टाइम को शो करता है। ये जो स्ट्रक्चर है सेकंड वाला, ये लिखा भले वी टू में है, उसको लेके मत आप डाउटफुल होना। लिखा भले वी टू या वर के साथ है, लेकिन ये प्रेजेंट टाइम को शो करता है, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया एग्जांपल दे करके कि यदि तुम मेहनत करते तो तुम सफल होते या तुम्हारे मार्क्स और अच्छे आते, मतलब इन दिनों तुम मेहनत नहीं कर रहे हो। इसी को कभी-कभी बोलते हैं अनरियल पास्ट, ठीक है। अब आप देखिए ध्यान से, यहाँ पे आपके पास ये दो सेंटेंस आ गया। If you worked hard, if के साथ वी टू, बाकी वुड सक्सीड, कोई दिक्कत नहीं है। If I were the PM और I would give you job, कोई दिक्कत नहीं है। यदि मैं प्रधानमंत्री होता मैं आपको जॉब देता। If I were the PM I would give you a job. If you worked hard you would succeed, आपके पास ये दोनों चीजें आ चुकी हैं।
ठीक, चलिए अब हम बात आगे बढ़ाते हैं। दूसरा टाइप हमारा हो गया। Let's move on to third type. तीसरे टाइप पे हम आते हैं। सब्जेक्ट के बाद हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म। अच्छा, दूसरे टाइप का अगर मैं शॉर्टकट निकालूं, फिर वही बात है, तुम्हारे पास क्या आ जाएगा, इफ आया, we to या वर आ गया, और इसके साथ क्या आ जाएगा, मेजर केसेस में वुड प्लस we one आ जाएगा। ठीक है, एक चीज आप और ध्यान रखना, कभी-कभी ये we to के रूप में यहाँ पे कुड भी आ जाता है। अगर कहीं पे आ गया if I can तो ये प्रेजेंट हुआ, if I could तो ये पास्ट हुआ। तो मैं फर्स्ट टाइप में भी लिख देता हूँ भाई इस बात को। मान लो यहाँ पे आ गया if I can, तो कैन को आप we one मानेंगे, ध्यान रखना इस बात को। ठीक उसी तरीके से यहाँ पे कुड को आप क्या मानेंगे, कुड को आप we to मानेंगे, ये भी आप ध्यान रखना इस बात को। If I could तो ये we to माना जाएगा। ठीक, तो इफ के साथ we to या वर, बाकी वुड प्लस we one, ये आपके पास हो गया। अगली बात पे हम आ जाते हैं, तीसरी बात पे। तो सब्जेक्ट के बाद हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, और यहाँ पे हमारे पास हो गया वुड have plus verb की थर्ड फॉर्म। अगर मैं इसका शॉर्टकट बनाऊं तो क्या बन जाएगा, इफ के साथ वही वाली बात, हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, और बाकी जो बात हुई वो किस में आ जाएगी, वो हमारे पास होगा वुड have plus verb की थर्ड फॉर्म। ये हमारे पास बाकी का पार्ट हो गया। If had plus V three, बाकी वुड have plus verb की थर्ड फॉर्म, सिंपल है। ठीक, इनके एग्जाम्पल देख लो आप ध्यान से, और यहाँ पे कुछ टेक्निकल चीजें आपको समझ में आएंगी, वो भी आपको ध्यान से देखना है। If you had worked hard, यदि तुमने मेहनत किया होता, आए तब तो सफल हो गए होते, कोई दिक्कत नहीं है मेरे ख्याल से। इफ आया, इफ के साथ क्या देखा हमें, तो भाई मैं तो जोड़ी बनाऊंगा ना, मैं देखूंगा जोड़ी हमारी सही चल रही नहीं चल रही। हमारे पास दिमाग में है इफ के साथ हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, और बाकी तुरंत दिमाग में मेरे पास आ गया, क्या आ गया सिमरन, क्या आ गया आशु, क्या आ गया प्रतीक, क्या आ गया विवेक, तुरंत दिमाग में मेरे पास आ गया वुड have plus verb की थर्ड फॉर्म। ये तुरंत मेरे दिमाग में आया कि वुड have plus verb की थर्ड फॉर्म ये जोड़ी है, तो मैं देख रहा हूँ वुड आया, हैव आया, सक्सीडेड आया, बिल्कुल मैच कर रहा है। इफ के साथ हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म आ गया, बिल्कुल मैच कर रहा।
तो जब ये मैच कर गया मतलब इट्स ओके, फाइन है, सब कुछ ओके है, कोई दिक्कत नहीं है, तो सेंटेंस बिल्कुल सही आ गया। अच्छा, ये भी ध्यान रखना कि ये आपके पास कंडीशन का पार्ट रहा, ये आपके पास रिजल्ट का पार्ट रहा, पूरा का पूरा पार्ट इंटरचेंज हो सकता है। You would have succeeded if you had worked hard, ये कंडीशन का पार्ट है। If you had worked hard you would have succeeded, ऐसे कर रहा हूं मैं, मैंने चेंज कर दिया, क्या आ गया? You would have succeeded if you had worked hard. Condition हिल रहा है <laughs> और वुड हैव प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म रिजल्ट का पार्ट, मैंने ऐसे छोटा सा मुंह बना दिया, ऐसे ऐसे कर रहा। तो ये आप चाहो तो ये आप ऐसे से कर लो या चाहो तो आप ऐसे से कर लो, कोई उससे फर्क नहीं पड़ता, इंटरचेंज हो सकते हैं। इफ यू, अब देखो ध्यान से, if you had informed me earlier, यदि आपने मुझे सूचना दी होती, तो बिल्कुल ठीक जा रहा है, यहाँ पे भी कोई दिक्कत नहीं है, हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म। और यहाँ पे I would have helped you, मैं आपकी मदद किया होता, ये भी बिल्कुल ठीक जा रहा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। यदि आपने मुझे बताया होता या, या आपने मुझे सूचना दी होती, मैं आपकी मदद किया होता या मैं आपकी मदद करता। ठीक है, सही जा रहा। तीसरा देखो, एक बार दिमाग लगाओ कि क्या सेंस निकल के आया तीसरा में। इफ आई हैड इन्फॉर्म्ड, यदि मैंने बताया होता, और I would have given you money, मैं आपको पैसे दिया होता। थोड़ा अजीब सा नहीं लग रहा? सुमित, आपने मेरे को बोला कि सर मुझे कुछ दिक्कत है पैसे की, आप दे देंगे? एक्चुअली मैं आपसे तीन चार दिन पहले ही कहना चाहता था लेकिन मैं कह नहीं पाया, अब दिक्कत बढ़ गई ज़्यादा तो मैं आपसे बोल रहा हूँ। मैंने कहा यार सुमित थोड़ी सी तुम देरी कर गए, मैंने कल ही सारे पैसे उठा के किसी को दे दिए जो मेरे पास एक्स्ट्रा थे, अब जो भी हैं बस वो वो वाले पैसे हैं जिससे मेरा काम चल रहा है। तो मैंने कहा यदि तुमने मुझे बता दिया होता तो मैं तुम्हें पैसे दे दिया होता, ये तो बात समझ में आ रही है। लेकिन अगर मैं ऐसे बोलूं यार सुमित यदि मैंने बताया होता तो मैं आपको पैसे दिया होता, ये तो थोड़ा अजीब सा आ रहा है ना, मैं ही बताऊं और मैं ही पैसे दूं, अजीब सा आ रहा है, है ना ज्योति? तो मामला कहीं ना कहीं गड़बड़ है। तो ये जो बात है इफ आई हैड इन्फॉर्म्ड, इसका मतलब तो यही निकल के आया, तो ये बात थोड़ी सी अजीब सी लग रही है। अगर यहाँ पे ऐसा हो, अगर यहाँ पे ऐसा हो, ध्यान से देखो कि यदि मुझे बताया गया होता, मुझे बताया गया होता, मतलब पैसिव वॉइस, यदि मुझे बताया गया होता, सुनना इस बात को ध्यान से, तो क्या सेंस निकल के आ रहा है? इफ आई हैड, फिर यहाँ पे क्या आ गया? बीन, यहाँ पे क्या आ गया? Informed. If I had been informed I would have given you money. If I had been informed I would have given you money. यदि मुझे बताया गया होता मैं आपको पैसे दिया होता। If I had been informed I would have given you money. बात समझ में आई? तो मैंने क्या कर दिया, ये वाला पार्ट जो था दिस वाज इनएक्टिव, ये एक्टिव वॉइस था, और अभी जो हमने किया ये वाला पार्ट क्या हो गया, तो भाई ये वाला पार्ट हमारा हो गया पैसिव वॉइस। तो बच्चों इसका जो प्रॉपर सेंस आया ना वो पैसिव वॉइस में आया, एक्टिव वॉइस में इसका सेंस प्रॉपर नहीं आ रहा था, इस वजह से ये गलत हुआ। Yes Sumit, had been informed, बिल्कुल ठीक है। If I had been informed I would have given you money. अब सुमित तैयारी अच्छी है कि नहीं ये तो एक बात की बात है, बट आपने इस चीज का कॉन्सेप्चुअल सेंस आपको क्लियर है और ये आपने सही काम कर लिया। मैं ये कहूँगा जरूर कि जो सेंस है इसका आपको क्लियर है और आपने सही काम कर लिया उसके हिसाब से। तो भाई ये टेक्निकल चीज़ है, ध्यान रखना आप इसको थोड़ा सा, ठीक। अब आप आ जाओ, आगे बढ़ते हैं। चलो भाई आगे बढ़ जाऊं। विवेक, ज्योति, मयंक, विवेक क्लियर है, क्लियर फ्रॉम हार्ट, ठीक है। आ जाओ आगे बढ़ते हैं, बात आगे बढ़ाते हैं, ध्यान से बात देखो। आशु, पहली बार एग्जाम हो रहा है और अभी तक ऐसा कुछ नहीं हुआ कि लड़कियों का कट ऑफ अलग रहेगा। मुझे इसके बारे में कुछ आइडिया नहीं है जो आप पूछ रहे हो कि कट ऑफ लड़कियों के लिए कितना रहेगा, ठीक है। ऐसा कुछ मेंशन किया है क्या आ, मतलब यूपीएससी ने कि लड़कियों के लिए कट ऑफ भी अलग से डिसाइड किया जाएगा? अगर किया है तो कुछ होगा, बट आप एक सिंपल सी बात मान के चलो कि आपको 70% स्कोर करना है, ठीक है। You have to score 70%, ये बात बिल्कुल बना के चलो दिमाग में। तो ऐसा जब कुछ मेंशन नहीं है तो लड़कियों के लिए कट ऑफ अलग होना, there is no sense. If I were the PM I would go to London. यदि मैं प्रधानमंत्री होता तो मैं लंदन जाता। इस बात को वर आई से भी कह सकते हैं।
मतलब ये बात हुई बिना इफ के भी ये ऐसे लिखा जाता है, बिना इफ के भी ऐसे लिखा जाता है। If he had told me I would have waited for him, had he, ये वाली बात भी देख लो कि बिना इफ के ये ऐसे लिखा जाता है। If I, if he had told me और हैड ही टोल्ड मी एक ही बात हुई, ये ध्यान रखना। तो इफ ना दिखे तो भी अगर आपको वर से स्टार्टिंग दिख जाए, were I, were he, were she, और क्वेश्चन मार्क ना दिया रहे, इफ ना दिखे और had he plus third form verb की, और इसके या had plus subject plus verb की थर्ड फॉर्म और आगे वुड हैव प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म का कॉम्बिनेशन मिल जाए तो समझ जाना ये अगेन कंडीशनल सेंटेंस का ही पार्ट है कि कंडीशनल सेंटेंस को इस तरह से भी लिखा जाता है। ठीक, आज वो बात आगे बढ़ाते हैं हम लोग। वेट करिए आप एक मिनट का, है। सो, मेरे होनहार विद्यार्थी लोग सब तेज तर्राक हो चुके हैं। जल्दी से आपको मैं फटाफट कुछ क्वेश्चन दिखाऊंगा और उस क्वेश्चन के बेसिस पे आप लोग इसको ठीक करेंगे और बस अपना काम कंप्लीट।
आइए फिल इन द ब्लैंक से कुछ क्वेश्चन आपको नजर आ रहे होंगे, आपने इनको कर लिया, काम एकदम बढ़िया। <clears throat> जल्दी से आप इसे करिए, ध्यान से समझना है आपको। एक कंडीशनल का पार्ट और एक रिजल्ट का पार्ट दिया होगा, उसको देख के अपना कार्यक्रम करना है। जैसे इफ के बाद मतलब कंडीशनल वाला पार्ट यहाँ पे मुझे नहीं दिया है, ये ब्लैंक कर दिया है, तो बाकी मैं देखूंगा तो मुझे क्या समझ में आया, ये हमारे पास हो गया रिजल्ट का पार्ट। अब रिजल्ट हमारे पास ये हो गया, कंडीशन हमारे पास ये हो गया। तो इफ यू डैश गो, यहाँ पे क्या आएगा, विल प्लस वी वन का मतलब हो गया फर्स्ट टाइप है कि नहीं है, विल प्लस वी वन मतलब फर्स्ट टाइप हो गया, तो कंडीशनल वाले पार्ट में आ जाता है present indefinite tense. Present indefinite tense negative के साथ बनाना है तो क्या बनेगा, डोंट गो बनेगा। इस तरीके से हमें ये जुगाड़ करना पड़ता है, तो करेक्शन यहाँ पे होगा डोंट गो का। जल्दी से आप इसे कर लीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं फटाफट। सिमरन श्रीवास्तव बहुत बढ़िया आंसर, क्या बात है, एक बार में ही सही। थ्री सेंटेंसेस आपके सामने, कोशिश करो कि एक भी गलत ना हो और एकदम बढ़िया से झकास कर डालो इसको आप लोग। So hope you must have done, आपने कर लिया होगा ऐसा मैं मान के चलूं। Unless he dash more he won't get, won't का मतलब भाई हो जाता है विल नॉट। अच्छा, ये विल नॉट वाला कौन सा पार्ट है, रिजल्ट का पार्ट है। अभी भी अनलेस का मतलब कंडीशनल वाला पार्ट ये रहा, मुझे यहाँ करना पड़ेगा सेल्स, और इफ के साथ हेड, अकेला हेड का मतलब वर्ब की सेकेंड फॉर्म, और ये आपके पास हो गया कंडीशनल वाला पार्ट। मुझे रिजल्ट का पार्ट देखना है तो मैं यहाँ पे कर दूंगा वुड प्लस वी वन, मतलब वुड गिव करूंगा मैं यहाँ पे, और आपने यहाँ पे किया होगा वुड हैव गिवन, जहां तक मैं बिल्कुल सोच पा रहा हूँ सही सही।
ज्योति कश्यप बेटे नेटवर्क का इशू आपके यहाँ होगा, वॉइस बिल्कुल ठीक है। आशु सिंह वुड गिव, बहुत बढ़िया, विल हैव गिव किया है। हाँ तो सुमित और बड़ी गलती कर दी है, विल हैव गिव तो कुछ मैंने बताया नहीं, और विल हैव के बाद गिव लगा रहे हो, ये तो बहुत बड़ा ब्लंडर है। तो कुछ कुछ कॉमन सेंस वाली चीज़ें ध्यान रखो, ये गलत हुई ना। तो आपके पास यहाँ पे क्या बात आ गई, ध्यान से आपको समझ के चलना है। ज्योति मैंने बताया ना बेटे, वॉइस के दिक्कत आपके नेटवर्क की वजह से होगी, यहाँ पे सब कुछ ओके है। तो तीसरा क्लियर हो गया सबको, इफ के साथ हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म नहीं दिया है, केवल हैड दिया है, और अकेला हैड का मतलब वर्ब की सेकेंड फॉर्म हुआ, कंडीशनल पार्ट में वर्ब की सेकेंड फॉर्म, तो बाकी पार्ट होगा वुड प्लस वी वन। ये आपका रिजल्ट का पार्ट रहा और आपने कर लिया, सही सही मामला हो गया। चौथा को देखो, इफ आई कुड आपके पास आ गया, इसको आप मानेंगे वी टू, और ये आपके पार्ट हो गया, आपके पास हो गया कंडीशनल वाला पार्ट। अब आपको रिजल्ट का पार्ट यहाँ पे लगाना है। रिजल्ट का पार्ट आप यहाँ पे क्या देखेंगे, वी टू के साथ यहाँ पे चलेंगे तो ये हो जाएगा वुड की। कहो मेरे प्यारे जवानों, धुरंधरों, ऑफिसर्स, अब बात समझ में आ गई आप सबको। विवेक गुप्ता बिल्कुल सही, आपका आंसर सही आया। सिमरन ध्यान रखना, वही गलती तो होती है, इफ के साथ का पार्ट मतलब कंडीशनल पार्ट है। दो और चार सही हैं सुमित, बाकी गलत हो गए, कोई बात नहीं, सुधार ऐसे ही होता धीरे धीरे। वुड कीप ही आएगा, अच्छा वुड कीप ही लगाया है मयंक, चलो बहुत बढ़िया फिर तो। अर्श खान के दो रॉन्ग हो गए, चलो जी बढ़िया है। तीन में आई हैड गिवन लिखा था, कोई बात नहीं, अभी क्लियर हो गया ना। नहीं हाँ, ये धीरे धीरे ऐसी सुधार होंगी ना चीज़ें, वो दिमाग में आपको रख के चलना है। इफ के साथ V one will plus V one, if के साथ V two would plus V one, if के साथ हैड प्लस वी थ्री और would have plus V three. आइए अगले में बात बढ़ाते हैं। If I dash her address I would have called on her, if I dash her address I would have called on her, क्या हो जाएगा? वुड हैव कॉल्ड यहाँ पे इफ आई हैड नोन, देखते ही फटाक से झपट पड़ो इसके ऊपर, कुछ सोचना ही नहीं है। हैड नोन यहाँ पे आएगा, सिमरन नोन थर्ड फॉर्म। अब आपके पास छः सात आठ, जल्दी से करो, कोशिश करो सही करने की, एक भी गलत ना हो।
चलिए, I could get a job easily if I, अब आपको दिख रहा होगा यहाँ पे कुड गेट मतलब V two plus I mean would plus V one वाला चक्कर, यहाँ पे आप करेंगे हैड, ठीक है, यहाँ पे आप करेंगे had. If you heat, if के साथ हीट मतलब वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, ये प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस यहाँ पे आ रहा है, यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, मेजॉरिटी यहाँ पे कर देगी विल टर्न। अच्छा मान लो आपके पास ऑप्शन हो गया विल टर्न का और आपके पास ऑप्शन हो गया टर्न्स का, किस पे जाएँगे हम? टर्न्स को बेटर मानेंगे क्योंकि ये यूनिवर्सल फैक्ट है भाई, पानी 100 डिग्री पे उबलता है, ये एक यूनिवर्सल फैक्ट हो गया, तो टर्न्स को बेटर माना जाएगा, विल टर्न यहाँ पे गलत माना जाएगा। Is that clear? I dash them a pen if I had more, if I had more आपके पास अकेला हैड आने का मतलब वर्ब की सेकेंड फॉर्म हो गया, तो अब आपको क्या यहाँ पे करना है, अब आपको यहाँ पे करना पड़ेगा वुड गिव। सिमरन श्रीवास्तव, क्या बात है, जिंदगी जी लो बढ़िया से तुम। ज्योति कश्यप, यही तो मामला गड़बड़ हो जाता है अगर हमने जरा सी चूक की। देखो बेटे, इफ के साथ का पार्ट गिवन है मतलब कंडीशनल वाला पार्ट गिवन है, तो रिजल्ट पार्ट लगाना हमें, ठीक है ना, क्लियर? जल्दी से आप आ जाओ, इस सेंटेंस को देखते हैं। मैंने बता दिया आशु कि विल टर्न से बेटर होगा टर्न्स करना, क्योंकि यूनिवर्सल फैक्ट है कि पानी को जब आप उबालोगे तो ये 100 डिग्री सेल्सियस पे गर्म करोगे तो उबलता है, ये अपना इसका नेचर है। सेवेंथ फिर क्या लगाएँ, बता तो दिया, टर्न्स लिख तो दिया सुमित। विल टर्न को मैंने गलत किया, टर्न्स को लिख के मैंने टिक किया, क्रॉस किया कि हाँ बिल्कुल ठीक है।
शुभम कुमार बेटे, मैंने वैसे मैसेज कहाँ करने को बोला है हमेशा, जब भी कभी कभी जिक्र हुआ हमेशा मैंने बोला है चैट फैकल्टी पे मैसेज करना है आपको, चैट फैकल्टी पे। Unless you work hard you will not pass. यदि आप मेहनत, जब तक आप मेहनत नहीं करेंगे आप पास नहीं होंगे। तो ये बिल्कुल ठीक है, नो इंप्रूवमेंट आएगा, D option. Supposing if he comes what should I do? मानो यदि वो आएगा तो मुझे क्या करना चाहिए। अब देखो सपोजिंग और इफ दोनों एक साथ आ रहे हैं तो गलत है। इफ ही कम्स, टू का A, if he comes what should I do. तीसरा एकदम ध्यान से करियो भाई सभी लोग, बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है तीसरा, एकदम ध्यान से करना बड़े अच्छे से। If I was told earlier I would have surely helped you, क्या होना चाहिए? Had told, were told, had been told या क्या? झटके से आप देखेंगे वुड हैव प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म यहाँ है तो तुरंत आप क्या सोचेंगे? तुरंत आप सोचेंगे कि यहाँ पे हैड टोल्ड कर दिया जाए, लेकिन फिर वही बात हुई, यदि मैंने पहले बताया होता तो मैं ज़रूर तुम्हारी मदद किया होता, तो मुद्दा तो वही हो गया, सेंस गलत है, ये एक्टिव वॉइस है और एक्टिव वॉइस के साथ प्रॉपर सेंस नहीं आ पा रहा है। तो if I had been told is better, क्या मतलब निकला? मुझे बताया गया होता, मुझे बताया गया होता, if I had been told. चौथा क्वेश्चन देख लो, बड़ा प्यारा क्वेश्चन है। If I have time I would have done it yesterday. आज सवा दो वाले बैच में मैं कंजंक्शन कराऊंगा, ध्यान रखना इस बात को आप। एडजेक्टिव हमने पिछली क्लास में कर लिया, टुडे विल डू कंजंक्शन और कंप्लीट करेंगे उसको, तो आप उस क्लास को जरूर अटेंड करना।
If I have time I would have done it yesterday. Would have फिर आपके पास आ गया, तीसरा टाइप है, देखा तुरंत सोचा भाई पास्ट परफेक्ट होना चाहिए, ये तो वर्ब की सेकेंड फॉर्म है और ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है। पास्ट परफेक्ट कौन सा रहा? सी वाला पार्ट रहा, if I had had time. Simran थोड़ा सा ध्यान से, यही तो है चक्कर, इसलिए समझना इन सब चीजों को बड़े अच्छे से। जरा सी जल्दीबाजी हुई तो मामला गड़बड़ होगा, ठीक है। तीन सेंटेंस आपके सामने, अगर एरर्स में क्वेश्चन आएंगे तो ऐसे आएंगे, जल्दी से आप देखो और इनको बताओ क्या हो सकता है, जल्दी से इन्हें बताओ और देखो क्या हो सकता है फटाफट। ठीक है, क्या होगा? If I, I would accept the offer if I was you, was के बदले वर होगा तब जाके सही होगा। वन के सी में एरर आ गया। सेकंड की बात करते हैं, unless you do not give the keys of the safe, तो आपके पास क्या आ गया? Do not को आप यहाँ से हटा देंगे, unless you give the keys, do not को हटा दो, ये आपके पास आ गया टू का। ए में एरर है क्योंकि अनलेस के साथ नॉट नहीं आता। इसके बाद इसके बाद थर्ड की बात करेंगे आई विश आई विश का मतलब वही हो गया कल्पना की बातें। आई विश आई वर यहाँ पे क्या आ जाएगा? वर आ जाएगा। I wish I were the richest person in the whole wide world काश मैं सबसे अमीर आदमी होता इस पूरे संसार में तो थ्री का आ जाएगा ए आई विश इफ या वुड दैट इन तीनों का मतलब भाई हो जाता है काश। और इस काश के साथ हमेशा क्या आएगा? वर्ब की सेकेंड फॉर्म या वर का सेंस ऐसा होगा। ठीक है ऑल राइट ऑल राइट सबके बिल्कुल सही आ रहे हैं, बहुत बढ़िया, क्या बात है। जल्दी से बता दो इसका आंसर क्या होगा। लास्ट क्वेश्चन फॉर टुडे अगर गलत हुआ तो आपको सबको अपने आप को एक एक नहीं दो दो लगाना होगा। अगर गलत हुआ तो और सही हो गया तो बस अपने आप को मिठाई खिला लेना जाके घर पे आराम से। फिर ऐसे लगाना कि बहुत बढ़िया, शाबाश शाबाश। गलत होगा ऐसे दो, सही होगा शाबाश शाबाश दो तीन बार। Had I saved money I dash a new car जल्दी से बताओ क्या होगा। हैड आई सेव्ड का मतलब इफ़ आई हैड सेव्ड ये कौन सा टाइप है? थर्ड टाइप है। थर्ड टाइप का कंडीशनल पार्ट गिवन है। यहाँ पे आपको रिज़ल्ट पार्ट लगाना है। तो रिज़ल्ट पार्ट वुड है प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म होती है। अब आपको यहाँ पे क्या करेंगे? ठीक है। आंसर सब क्या आ रहा है? बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, सबके आंसर्स आ रहे हैं और वो हमारे पास क्या दिख रहा? सी वाला पार्ट दिख रहा। क्या बात है, बहुत अच्छा। किसी का भी गलत नहीं हुआ, ये बड़ी अच्छी बात हुई। इसका मतलब सब तेज तराक हो चुके हैं। चंद्रेश कह रहे हैं भाई सर कुछ जगहों पे ये बताया जाता है ये ज़्यादा सही होगा तो जो सही लग रहा था थोड़ा वो गलत होगा। समझा नहीं आपकी बात चंद्रेश, आप क्या कहना चाह रहे हैं?
अगर ये चीज़ें होती भी हैं तो कुछ कुछ चीज़ों में होती हैं, हर जगह नहीं होती। आशु सिंह इतना इजी आएगा क्या एग्ज़ाम में? आज आने के बाद चीज़ें ऐसी इजी लगने लगती हैं। ठीक है? कंडीशनल सेंटेंस थर्ड टाइप है, बिना इफ़ के दिया हुआ है। चीज़ें जब आ जाती हैं तो लगता है इतना इजी और इसके पहले गलतियाँ हो रही थी। ठीक? अब बात समझ में आई? चलो, आज की सभा को यहीं पे मैं समाप्त करता हूँ। उम्मीद करता हूँ कंडीशनल सेंटेंस आपको समझ में अच्छे से आ गया होगा। और अच्छा सिमरन श्रीवास्तव कहने, sir easy because of you मैंने सारे तिकड़म, सारे तामझाम सब बता दिया आपको। कहीं ये बताया जाता है कि ये ज़्यादा परफेक्ट है तो कम था, वो गलत होगा। बेटे, अगर ऐसी कोई बात होती है तो वो उस तरह की बातें होती हैं। अब आप ये उस पर्टिकुलर सेंटेंस को बताइए कि कहाँ पे ऐसी कश आपको बात समझ में आई, नज़र आई, है ना? चलो ठीक है, बाकी चर्चा हम जारी रखेंगे अगली क्लास में। कंजंक्शन आज करेंगे हम लोग तब। अपना ध्यान रखिए, मस्त रहिए, खुश रहिए, आगे बढ़िए। Thank you very much, take care, जय हिंद।